हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं, आप क्या सोच रहे हो और आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं और उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए, ठीक है। और लास्ट में आप सबके लिए एडवाइस भी हम ज़रूर देखेंगे, तो मेरे साथ बने रहिए। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और जिनके साथ भी रीडिंग रेजोनेट करती है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप लोग यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड देने के लिए कम से कम चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि यूनिवर्स को आप लोग ग्रैटिट्यूड नहीं देना चाह रहे हैं शायद। चलिए हम करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आपके जो कार्ड्स हैं ना क्या बताते हैं। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स, गाइड करें angels, universe and sisters. Okay, guide करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स। Okay, ठीक है। ओके, चलिए देखते हैं कार्ड्स की एनर्जी क्या है, कार्ड्स क्या बताते हैं। टैरो कार्ड्स से हम डायरेक्टली देख रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं। ओके, आप क्या सोच रहे हो? ओके, यहाँ पे है गए आपकी सोच और यहाँ पे आपके पार्टनर की सोच। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। फाइव ऑफ सॉर्ड्स, दोनों की एनर्जी निकालते हैं जो कि दोनों की एक सी एनर्जी होगी, यानी कि मिडिल एनर्जी क्या है, ये एक कार्ड निकालते हैं, ये कार्ड जो कि बीच में रहेगा आपका। Bottom of the deck chariot की एनर्जी है, इसे अभी इस चैरियट की एनर्जी से कोई मतलब नहीं है। फिलहाल फाइव ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड आपकी एनर्जी से आया था, यानी कि आप काफ़ी स्ट्रेस ले रहे हो, आप इस रिलेशनशिप को लेकर के काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हो, काफ़ी स्ट्रेसफुल एनर्जी में हो। और मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि काफ़ी स्ट्रेस लेकर के एक जो होता है ना कि लाइफ को चेंज करने की चाहत हो रही है, लाइफ को बहुत ज़्यादा चेंज करने की चाहत हो रही है और आपके पार्टनर अपनी लाइफ को चेंज नहीं कर रहे हैं, ठीक। मुझे ऐसा फील हो रहा है, ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर ना अपनी लाइफ को बदल ही नहीं पा रहे हैं, ठीक। मुझे ऐसा फील हो रहा है। द स्टार का कार्ड, एट ऑफ कप्स का card and queen of wands का कार्ड। ठीक है, तो यहाँ पे ये कार्ड्स हैं आ, मेरे सामने। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स के एनर्जी के अनुसार से। देखिए, आप काफ़ी ज़्यादा होपलेस हो गए हो, आपकी होप काफ़ी ख़त्म हो गई है। ऐसा दिख रहा है ना कि आपको कोई होप बची ही नहीं है। आप दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन अपनी होप को लूज़ करते जा रहे हो। ठीक है, आपको ऐसा फील हो रहा है ना कि यार क्या हो गया है, क्या हो गया है मुझे, इस रिश्ते को क्या हो गया है, कैसे हो गया है, क्यों हो गया है। आप कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न में हो, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हो और ऐसा फील हो रहा है जैसे कि आपकी लाइफ काफ़ी स्ट्रेसफुल है। ठीक है, आप अपने आप को हालांकि काफ़ी ज़्यादा बदल चुके हो, आप अपने आप को एक तरीके से काफ़ी स्ट्रेंथ लाया है आपने अपने अंदर, आपने पावर लाया है अपने अंदर, आप अपने आप को बदलने की चाहत रखते हो। यहाँ पे the star की एनर्जी क्लियर बता रही है कि यहाँ पे सपने काफ़ी ज़्यादा हैं, सपने <coughs> सपने जो है ना काफ़ी ज़्यादा हैं और सपने जो है बहुत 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 ज़्यादा हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना सपने काफ़ी ज़्यादा पाल के बैठे हुए हैं और आप भी खैर सपने देख रहे हो अपने पार्टनर के। और देखिए, एक तरफ आपका होप ख़त्म हो रहा है, दूसरी तरफ आपको दिख रही है कि आपको मैनिफेस्टेशन करनी चाहिए, आपको जो है कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे आपके पार्टनर आपके हो जाए, आपके तरफ अट्रैक्ट हो जाए, आपसे बात कर ले, है ना। तो मुझे दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर आपके तरफ जो है अट्रैक्ट करने के लिए अपने आप को थोड़ा सा आप सेक्सुअल चीज़ें भी कर रहे हो, सेक्सुअल फ़ोटोज़ शूट करवा रहे हो, फ़ोटोज़ डाल रहे हो जिसमें आप बेहद खूबसूरत लगो और आपके पार्टनर आपकी तरफ अट्रैक्ट हो। ठीक है, मुझे यहाँ पे आप काफ़ी रोमांटिक सी एनर्जी में भी दिखाई दे रहे हो, काफ़ी रोमांस है आपके अंदर, काफ़ी ज़्यादा अच्छी सी एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर। आपको आपको अपनी लाइफ में जो है ना चीज़ों को देखना और चीज़ों को एक साथ करके देखना है ना काफ़ी अच्छा लगता है आपको। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपको काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से अच्छा लगता है और एक तरीके से जो है ना आपके साथ एक जो होता है ना कि आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशन है वो सही होने के लिए, सही करने के लिए है ना, आ, सही आ, एक तरीके से चीज़ें जो है ना यहाँ पे करने की ज़रूरत है। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में। ठीक, ओके, चलिए, ये आपकी एनर्जी है। अब ये एनर्जी हम बाद में देखेंगे। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है, क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है, the emperor की एनर्जी है, the fool है और the moon का कार्ड है।
देखिए आपके पार्टनर मुना मुझे अभी फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा उदास उदास दिख रहे हैं, अपनी भावनाओं को छुपाते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि सामने जाहिर ही नहीं करना है इनको कि मतलब क्या है इनके दिल में या इनके इमोशंस क्या हैं, क्या करना चाहते हैं, कुछ भी नहीं, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर थोड़ा सा अपने आप को, अपनी एनर्जी को चेंज करना चाहते हैं। मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा कुछ सोच करके, काफ़ी कुछ चीज़ें देख करके, रियलाइज़ करके, काफ़ी कुछ चीज़ों को भांपते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपका और आपके पार्टनर की एनर्जी के अनुसार से क्लियर दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर जो है ना रिलेशनशिप को एक तरीके से स्टार्ट करने के लिए the fool की एनर्जी में है। The fool की एनर्जी क्लियर बता रही है कि आपका आपके पार्टनर के साथ जो रिश्ता है वो काफ़ी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी पॉजिटिव है। देखिए ये पर्सन आपके साथ कुछ गलत नहीं करना चाहते हैं, इनकी कोई ऐसी एनर्जी नज़र नहीं आ रही है कि ये पर्सन को गलत करना है। फ़िलहाल ये इस पर्सन को जो भी हुआ है आपके साथ, जैसा भी हुआ है, उस बात को सोच करके काफ़ी ज़्यादा अकेलापन या काफ़ी ज़्यादा एक दर्द फील होता हुआ दिखाई दे रहा है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर ना अपने माइंड को कंट्रोल करने की एनर्जी में है, काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल कर रहे हैं। और देखिए ये पर्सन अपने आप को बदलने की भी कोशिश करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ से यहाँ पे ऐसा दिख रहा है ना कि ये पर्सन अपने आप को बदलने की कोशिश कर रहे हैं और कहीं ना कहीं ये आपके लिए इसलिए बदल रहे हैं क्योंकि आप काफ़ी ज़्यादा जो है इमोशनल हो, ठीक है। और मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक बहुत ही प्यारी सी एनर्जी ये भी दिखाई दे रही है, जो कि एक अंडरस्टैंडिंग की एनर्जी है। क्लियर दिख रहा है कि आप आपके पार्टनर जो है ना आपको जो भी चीज़ें कर रहे हैं या जो भी चीज़ें कर रही हैं, ठीक है ना। देखिए कहीं ना कहीं एक तरीके से हस्बैंड वाइफ का रिलेशन लग रहा है मुझे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके जो हस्बैंड है या आपकी जो वाइफ है, है ना, देखिए अगर आप हस्बैंड हैं उनके तो आपको थोड़ा सा अपना एटीट्यूड चेंज करना पड़ेगा, और अगर आप उनकी वाइफ हैं या उनकी जीएफ हैं, है ना, तो यहाँ पे आप इमोशनल काफ़ी ज़्यादा हैं, इमोशनली काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हो आप अपने पार्टनर से, बट आपको जो जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो अपने पार्टनर से वो आपको मिला नहीं है। आपके पार्टनर इस बात से दुखी दिखाई दे रहे हैं मुझे, कोई बात छुपाई है इस पर्सन ने, कुछ बातें इन्होंने हाइड कर रखी हैं, चाहे इनके इमोशंस हो, चाहे फीलिंग्स हो, या कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं, कुछ राज हो सकते हैं जो कि ये पर्सन ने छुपा के रखे हैं। काफ़ी मिस्टीरियस स्वभाव के आपके पार्टनर होते चले जा रहे हैं।
ये पर्सन सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि क्या गॉड, गॉड के ऊपर सब कुछ सरेंडर कर देता हूँ या कर देती हूँ, क्योंकि <coughs> क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है फूल का कार्ड जो कि सरेंडर के एनर्जी को दिखा रहा है, जो कि यूनिवर्स को सरेंडर हो रहा है, यूनिवर्स को सरेंडर करने की बात सोची जा रही है यहाँ पे, ठीक है। ये मुझे दिखाई दे रहा है। ये पर्सन हालांकि काफ़ी ज़्यादा अंदर से अकेलापन, दर्द, तन्हाई फील कर रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन को आ, समझ में नहीं आ रहा है कि सिचुएशन को कैसे बदलूं, कैसे चेंज कर सकता हूँ, कैसे बेटर चेंज कर सकता हूँ, कैसे अच्छे तरीके से मैं उसके साथ डील कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है, ठीक है। हालांकि इस पर्सन को आपके ऊपर ट्रस्ट है कि अगर ये पर्सन कोई गलत डिसीजन ले लेते हैं, गलत चीज़ें कर लेते हैं, तो आप इनको रोकने के लिए उस वक्त ज़रूर आएंगे, क्योंकि आपको सही गलत का भी अंदाज़ा है कि सही क्या है और गलत क्या है, और आप हमेशा इनको गलत करने से पहले टोकते ज़रूर हो, रोकते ज़रूर हो, ठीक है। ये एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। चलिए, ये हो गए आपके पार्टनर की सोच, ठीक है। अब देखते हैं दोनों की, वाओ, किंग ऑफ पेंटिकल्स। दोनों अपने अपने करियर के ऊपर फोकस कर रहे हो। मेनली यहाँ पे यही दिख रहा है कि दोनों अपने अपने करियर के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हो। हाँ, नाइट का टाइम है जो कि कभी-कभी माइंड डिस्टर्ब हो जाता है कि हाँ आ, आ, रिश्ते हैं, ठीक है, आ, सोचना चाहिए या देखना चाहिए, वो वाली एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आप दोनों की एनर्जी ऐसी है कि अपने अपने करियर के ऊपर फोकस किया जाए, ठीक है, बाकी की चीज़ें छोड़ दी जाए। तो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है। चलिए अब आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन देख लेते हैं। नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, कब होगा, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स, गाइड करें, गाइड करें। टू ऑफ कप्स का कार्ड है, knight of wands, two of coins, ace of coins, eight of wands. Okay, bottom of the deck knight of coins का कार्ड है, बॉटम ऑफ द डेक, ठीक है। तो आपके पार्टनर थोड़ा सा टाइम लेंगे। बॉटम ऑफ द डेक में नाइट ऑफ कप्स का, सॉरी नाइट ऑफ कॉइन्स का कार्ड है, जो कि बता रहा है कि टाइम तो लेंगे आपके पार्टनर, ठीक है। आपके पार्टनर टाइम लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर ना काफ़ी ज़्यादा कुछ सोच करके, काफ़ी ज़्यादा कुछ रियलाइज़ करके ये पर्सन आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये पर्सन कमिटमेंट के साथ ही आगे आना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इनका एक्शन दिखाई दे रहा है क्लियरली कि यहाँ पे टू ऑफ कप्स का कार्ड है। प्यार करते हैं तो प्यार करते हैं तो ये पर्सन आएंगे ज़रूर। रिटर्निंग का इनका मुझे दिख रहा है, काफ़ी जल्दी रिटर्निंग हो सकती है इनकी। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी अच्छी एनर्जी है। आपके पार्टनर आपसे एक तरीके से जो जुड़ाव चाहते हैं, जो प्यार चाहते हैं, वो आपसे ही चाहिए इस पर्सन को, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है। और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्लियर बता रही है कि नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्लियर बता रही है कि आपके पार्टनर एक्शन कभी भी ले सकते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर कभी भी एक्शन ले सकते हैं, कभी भी डिसीजन ले सकते हैं, कभी भी जो है ये पर्सन जो है ना एक तरीके से जो होता है ना जैसे कि डिसीज़न क्लियर लेना, ठीक है, तो वो डिसीज़न आपके पार्टनर लेते हुए आपके लिए मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे टू ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है, थोड़ा सा ये पर्सन सोच रहे हैं कि क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ, है ना, बट ये पर्सन कर नहीं पा रहे हैं। कहीं ना कहीं जो है ना वो डिसीज़न जो इनको लेना चाहिए वो ले नहीं पा रहे हैं। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो है ए, एक तरीके से आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग करने वाली एनर्जी में है। न्यू बिगनिंग करके ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं, आपको ऑफ़र करना चाहते हैं, आपके साथ ऑफ़र मतलब आपको ऑफ़र दे करके इस रिश्ते में एक बहुत ही प्यारी सी, बहुत ही खूबसूरत सी शुरुआत ये पर्सन करना चाहते हैं, ठीक है। मुझे ख़ास तौर से एनर्जी दिखाई दे रही है कि ये पर्सन को आपसे बात करना है। कब तक एक्शन ले लेंगे ये पर्सन? तो टू वीक्स, टू डेज़ में और टू आवर्स में ये पर्सन का कॉल मैसेज आ सकता है आपको, ठीक है। तो चलिए एडवाइस देख लेते हैं कि अब आपके लिए एडवाइस क्या है। एज अ एडवाइस आप लोगों के लिए क्या है कार्ड में गाइड करें। Okay okay, wait wait wait, advice क्या है, एडवाइस क्या है? Okay, two of wands, five of cups का कार्ड, ठीक है। यहाँ पे एस ऑफ कप्स का कार्ड है। ओके, स्ट्रेंथ, यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स। ओके, आपके कार्ड्स क्लियर बता रहे हैं कि देखिए आपके पार्टनर आपके लिए स्टैंड है ना। देखिए आपके, आपके लिए क्या कहा जा रहा है, गाइडेंस की बात करते हैं। गाइडेंस, गाइडेंस यहाँ पे ये है कि आप सैड मत रहो, क्योंकि फाइव ऑफ कप्स आपकी एनर्जी में आया था ऑलरेडी और यहाँ पे भी है, तो यहाँ पे उदास नहीं रहो, ठीक है। समय है, बदलेगा ज़रूर। आपको थोड़ा सा अपने अंदर स्ट्रेंथ लानी चाहिए, अपने अंदर पावर लानी चाहिए। आपको थोड़ा सा जो है अपने सिचुएशन को संभालना होगा, खुद अपनी सिचुएशन को संभालना होगा। और जो आप चाहते हो अपनी लाइफ में, जो प्यार मैनिफेस्ट कर रहे हो, जैसा प्यार आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, इस पर्सन का ही प्यार चाहिए आपको, वो प्यार भी आपको मिलेगा, ठीक है, लेकिन कुछ महीनों के बाद मिलेगा। अभी आपको इंतज़ार करना है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इंतज़ार कीजिए और अपने अंदर स्ट्रेंथ रखिए, अपने अंदर पावर रखिए। बहुत अच्छी एनर्जी है यहाँ पे। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।